हेलो दोस्तों सो आज मैं बताने वाला हूँ कि वीएलई और और Boiling point diagram एग्जैक्टली होता क्या है, ठीक है? तो हम लोग ना अभी मास ट्रांसफ़र के लैब में जो हम एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट करते हैं सिंपल डिस्टिलेशन का तो एक हम एक जार लेते हैं, उसके अंदर ए और बी का मिश्रण जो है उसको मिला देते हो दोनों को फिफ्टी फिफ्टी कॉम्पोजिशन में। उसके बाद प्रेशर कांस्टेंट रखकर उसको हीट करते रहेंगे। तो जब हीट करते रहेंगे तो एक स्पेसिफिक पॉइंट होता है जहाँ पे हम लोग उसका वेपर आना देखते हैं लाइक वेपर वेपर्स ऊपर ऐसा आना we can we can see that तो तब क्या है कि जब वेपर आता है तो वहाँ पे क्या करते हैं हम लोग यहाँ पे कंडेंसेट का लिक्विड चलाते हैं ताकि ये वेपर पूरा जो भी जनरेट हुआ है वो लिक्विड कन्वर्ट होकर एक जार में कलेक्ट होता है, ठीक है? तो यह है हमारा बेसिक एक्सपेरिमेंट तो हम लोग इसको अभी वी एल ई डायग्राम में कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है? तो आप देख सकते हो यहाँ पे तो मैंने 50 percent A and 50 percent B का मिश्रण लिया एंड उसको अभी हीट करते गया, जो आपको बताया था। तो अभी ऐसा हीट करते करते गए तो इस पॉइंट पे जो था मेरे को मेरे को आया पहले आ, दिखा वो पहला हम्म, पहला वेपर ओके जो पहला बबल पॉइंट उस उस मतलब एक पॉइंट है जहाँ पे अपना बबल पॉइंट दिखा, ठीक है? तो एग्जैक्टली इस जगह पे तो हम नहीं निकाल सकते जब पहला बबल आया करके। तो हम लोग क्या करते चलो दस बीस सेकंड के बाद निकालते तो तब क्या है बबल पॉइंट के आगे बाद बहुत पहुँच जाता है, ठीक है? तो इस पॉइंट पे हम निकालते हैं अपना सैंपल को। तो इस पॉइंट पे जब सैंपल को निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, मैं अभी जो बताया हमारा लिक्विड फेस का एक सैंपल निकालते हैं एंड वो वेपर जो कन्वर्ट होके फिर से लिक्विड बन जाता है, यहाँ पे जार में कलेक्ट होता है, उससे उससे भी सैंपल निकालते हैं। तो दोनों का सैंपल जब निकालते हैं, वो रिफ्रैक्टोमीटर जहाँ पे भी कोई भी एनालाइजिंग इंस्ट्रूमेंट में डालते हैं तो हमको ना दोनों का एक कॉम्पोजिशन मिलेगा। तो वो रहेगा कॉम्पोजिशन ये X A and composition Y B. तो ये है हमारा टाई लाइन, ओके। तो या ये चीज़ है, तो इसको बोलते हैं टाई लाइन, मतलब जहाँ पे हमारा पहले ड्रॉप का पहले वेपर कन्वर्ट हुआ, फर्स्ट वेपर कन्वर्शन, एंड उसके बाद जो है लिक्विड कलेक्शन हुआ, ठीक है, उस पॉइंट पर। तो इसको बोलते हैं, यहाँ पे बोलते हैं इसको बबल पॉइंट कर्व, इसको बोलते हैं ड्यू पॉइंट कर्व, ठीक है। तो ये हमारा फिफ्टी फिफ्टी का हो गया। ऐसे ही हम हर कॉम्पोजिशन डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पोजिशंस का निकालेंगे तो अपना अपना टाई लाइन बनेगा। तो एक बनेगा टाइम लाइन यहाँ पे, है ना, एंड एक बनेगा टाई लाइन यहाँ पे, ठीक है। तो जब अपना अपना सारे टाई लाइन को कनेक्ट करते हैं या तो जब अपना सारे टाई लाइन को कनेक्ट करते हैं तब उसको बोलते हैं Vapor Liquid Equilibrium का कर्व। बस हो गया। तो देखो हर जगह पर you can see that ना, you see. So different experiments चलाना पड़ता है डिफरेंट कॉम्पोजिशंस के ऊपर, उसके बाद हमको पता चलता है कि एग्जैक्टली कि वीएलई का कर्व क्या होता है, ठीक है। Thank you.